जय श्री हरि। Spiritual Gyan में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। आज की वीडियो में हम जानेंगे निर्जला एकादशी पर कौन से उपाय करें कि घर में सुख समृद्धि में वृद्धि हो। तो सबसे पहले भोग में डालें तुलसी के पत्ते। निर्जला एकादशी के दिन भगवान विष्णु के लिए चरणामृत और पंजीरी का भोग तैयार करें और उसमें तुलसी के पत्ते जरूर डालें। इसके बाद ही भगवान विष्णु को भोग लगाएं। ऐसा करने से भगवान विष्णु की विशेष कृपा प्राप्त होती है। भगवान विष्णु के लिए तुलसी के पत्ते मिलाना बहुत ही लाभकारी माना जाता है। इस उपाय को करने से व्यक्ति को धन संबंधी कोई कमी नहीं रहती है। दूसरा, तुलसी की परिक्रमा करना है। निर्जला एकादशी के दिन तुलसी के पौधे में शाम के समय घी का दीपक जरूर जलाएं। साथ ही भगवान विष्णु के मंत्र का जाप करें। ग्यारह बार तुलसी के पौधे की परिक्रमा भी करें। इस उपाय से घर में यदि कलेश रहता है तो वह समाप्त हो जाएगा और सुख शांति खुशहाली बनी रहेगी। नंबर तीन, तुलसी में जलाएं दीपक। निर्जला एकादशी के दिन माँ तुलसी की पूजा करने से पापों से मुक्ति मिलती है। अगर किसी के काम नहीं बन रहे हैं तो इस दिन तुलसी के सामने दीपक जलाकर तुलसी माता की आरती करें। हालांकि इस बात का विशेष ख्याल रखें कि एकादशी के दिन तुलसी के पौधे को जल अर्पित नहीं करना चाहिए, क्योंकि कहा जाता है कि माँ तुलसी भी उस दिन एकादशी का व्रत करती हैं। नंबर चार, तुलसी माता को लाल चुनरी अर्पित करें। अगर किसी परिवार में पति और पत्नी के बीच में समस्या रहती है तो तुलसी माता को लाल चुनरी चढ़ाएं। लाल चुनरी को सौभाग्य का प्रतीक माना गया है। लाल चुनरी तुलसी को चढ़ाने से माँ लक्ष्मी और भगवान विष्णु की कृपा प्राप्त होती है। नंबर पाँच, मंत्र का जाप करें। निर्जला एकादशी के दिन सुबह जल्दी उठकर स्नान आदि के बाद भगवान विष्णु के मंत्र ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः का जाप करें। इस मंत्र का जाप करते हुए माता तुलसी की आराधना करें और तुलसी को भोग अर्पित करें। साथ में भगवान विष्णु को भी भोग अर्पित करें। इस उपाय को करने से जीवन में खुशहाली बनी रहेगी। हिंदू धर्म में एकादशी तिथि का विशेष महत्व है। निर्जला एकादशी को बाकी सभी एकादशी में सबसे श्रेष्ठ माना गया है। निर्जला एकादशी का व्रत भीम ने भी किया था, इसलिए इसे भीम एकादशी के नाम से भी जाना जाता है। निर्जला एकादशी के दिन भगवान विष्णु की उपासना करने से जल्दी प्रसन्न हो जाते हैं। निर्जला एकादशी के दिन उपरोक्त उपाय करने से भगवान विष्णु के साथ साथ माता लक्ष्मी की भी कृपा प्राप्त होगी।
साथ ही साथ इस दिन माँ तुलसी से जुड़े ये उपाय करने से व्यक्ति को धन, स्वास्थ्य और पारिवारिक समस्याओं से छुटकारा भी मिल सकता है। वीडियो अगर आपको मेरी अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर कीजिएगा और इसी तरह की और वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।